पासपोर्ट सबसे एहम दस्तावेजों में से एक है यह इंटरनाशनल आईडी प्रूफ की तरह होता है इसलिए इसे रिन्यू कराना बेहत जरूरी होता है आपको बता दें कि पासपोर्ट रिन्यू करने के लिए आपको कई सारे डीटेल्स फिल करने होते हैं तो अगर आपको अपना passport renew करना है तो आप online ही आसानी से घर बैठे भी passport को renew करवा सकते हैं इस वीडियो में हम आपको step by step process बताएंगे कि आप कैसे अपने passport को online renew करवा सकते हैं तो सबसे पहले आपको passport सेवा की website पर जाकर register करना होगा अगर आप पहले से register नहीं हैं तो new user पर जाकर login करें इसके बाद आप अपने घर के नस्दी की passport office को चुने जब आप अपने आपको register करने के लिए form detail भरेंगे तो एक login ID और password generate होगा अब इसके बाद आपके registered email ID पर एक confirmation mail आएगा फिर आपके mail पर link आएगा और उस पर आपको click करना है फिर passport account पर login करके apply for fresh passport या फिर ratio of passport पर click करें इसके बाद आपको application form भरना होगा आप इस form को सही जानकारी के साथ भरें आपको दो reference भी देने होते हैं दोनो reference की जानकारी सही से fill करनी होगी इसके बाद आपको form submit करना होगा अब आपको schedule appointment पर click करना होगा फिर confirm हो जाने के बाद आपकी appointment schedule हो जाएगी इसके बाद आपको इसी website से एक application reference number मिल जाएगा इसके बाद आपको schedule passport office में जाकर अपने document verification कराने होगे इन documents के तहट आपको birth certificate, address proof, proof of nationality, identity proof with photo, original passport passport के पहले दो पेज की self-attested photocopy, self-attested ECR की दो photocopy, short validity passport की self-attested photocopy ले जानी होगी जिसके बाद आपका passport renew हो जाएगा तो ये थे कुछ आसान steps जिनकी मदद से आप आसानी से घर बैठे अपने passport को renew करवा सकते हैं वह अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इससे लाइक करें और ऐसे और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल india.com को subscribe करना ना भूले